Hello everyone, this is Rita Yadav and you are on GATE Chemical Planet. I would like to thank all the dear students who subscribed my channel and I welcome all of you on GATE Chemical Planet. तो स्टूडेंट, जैसे कि आप लोगों को पता है कि HPCL SKILL TEST है, कुछ स्टूडेंट्स को एसएमएस के थ्रू और मेल्स के थ्रू बताया गया है कि उनका जो SKILL TEST होना है वो 23 और 24 नवंबर को होना है। ठीक है, वेन्यू के बारे में उन लोगों को इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे HPCL SKILL TEST में कौन-कौन से क्वेश्चंस प्रोबेबली पूछे जा सकते हैं, आप लोगों को उनके बारे में पढ़ के जाना चाहिए। कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं वाइवा से रिलेटेड, आपके टेस्ट अगर वो लेना चाहें तो उससे रिलेटेड, या फिर प्लांट विजिट से रिलेटेड कौन-कौन से क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ क्वेश्चंस को कलेक्ट किया है आप लोगों के लिए। तो आप प्रीवियस स्टूडेंट्स जो पेपर देने गए थे उन्होंने जो एक्सपीरियंस शेयर किया था उसके आधार पर मैंने कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो आप लोगों के लिए डिज़ाइन किए हैं। आप देख सकते हैं कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं। तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे उन क्वेश्चंस को जो लास्ट ईयर्स में पूछे गए हैं। तो यहाँ पर जो आपका टेस्ट हुआ था उसको थोड़ा सा रिकॉल कर लेते हैं। आप लोगों का सीबीटी टेस्ट हुआ था थर्टी फर्स्ट अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी और फर्स्ट नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी को, और तीन पोजीशंस के लिए डिप्लोमा कैंडिडेट्स के लिए टेस्ट हुआ था, मेंटेनेंस टेक्नीशियन, ऑपरेशन टेक्नीशियन और बॉयलर टेक्नीशियन के लिए। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले आप लोगों को जो क्वेश्चन डिस्कस करूँगी वो होगा वाइवा और इंटरेक्शंस से रिलेटेड क्वेश्चंस। आपका जो वाइवा हो सकता है प्रोबेबली वो फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स का या टेन टू फिफ्टीन मिनट्स का आपका वाइवा हो सकता है, जिसमें आप लोगों को ग्रुप में डिवाइड कर दिया जा, जा, जा सकता है और फोर टू फाइव स्टूडेंट्स के ग्रुप में एक एक स्टूडेंट को इंडिविजुअल भी और ग्रुप में भी डिपेंड करता है उनकी चॉइस पे कि वो आपको कैसे बुलाते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन होगा आप लोगों का tell me something about you. तो इसका आंसर आप लोगों को देना पड़ेगा। अपने बारे में आप लोगों को पढ़ के जाना पड़ेगा। अपने बारे में अगर आपको नहीं पता है तो आप अपने बारे में एक छोटे से पेपर पे लिख लीजिए, उसमें आप अपना, हाँ, अपनी जो आपकी जो क्वालिफिकेशन है उसके बारे में बताइए और आपके जो अचीवमेंट्स हैं उसको आप ज़रूर बताइए। आपने जो प्रोजेक्ट किया है आप उसको यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। फिर आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि tell something about your qualification. तो यहाँ पर केवल वो ये भी कह सकते हैं कि आप अपने बारे में ना बता के केवल क्वालिफिकेशंस बताइए, अपने प्रोजेक्ट्स बताइए, अपनी एक्सपीरियंसेस आप बताइए। ये भी क्वेश्चन हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पुटअप हो सकता है वो हो सकता है discuss your job profile in the last industry. Last industry में आपका जो जॉब प्रोफाइल था वो क्या था? आप क्वालिटी में थे, आप डिज़ाइनिंग में थे, आपका क्या जॉब प्रोफाइल था, आप उसको ठीक से पढ़ के जाइए ताकि आप वहाँ पर आसानी से बता सकें।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन पुटअप हो सकता है, share your previous industry experience. आपका जो प्रीवियस इंडस्ट्री है जिसमें आप काम कर रहे हैं या आपने छोड़ भी दी है तो उसमें आपका लास्ट एक्सपीरियंस कैसा रहा। तो यहाँ पे आप जितनी भी चीज़ें बताएंगे वो सारी चीज़ें पॉजिटिव ही होनी चाहिए। पॉजिटिव चीज़ें सारी आप बताएंगे, कोई भी ऐसी चीज़ आप ना बताएं जिससे आपको नेगेटिविटी शो हो। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हो सकता है, do you have any apprenticeship experience. आपने अगर अप्रेंटिसशिप की है तो उसके बारे में आप बता सकते हैं। अगर आपने HPCL में ही की है तो आप HPCL के बारे में बताएंगे कि आपने अप्रेंटिसशिप किया है HPCL में, या अगर किसी दूसरी कंपनी में किया है तो आपके लिए बताना बेनिफिशियल होगा। आपका एक एक्सपीरियंस जो है वो काउंट होगा और फिर जिसमें भी आपने अप्रेंटिसशिप किया है उसी से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पुटअप हो सकते हैं। तो आपके लिए ईजी हो जाएगा कि आपके एक्सपीरियंस से रिलेटेड ही क्वेश्चन जो होगा वो आपसे पुटअप किया जाएगा अगर आपने ये किया है तो। और, और कौन से क्वेश्चंस हो सकते हैं? What motivates you to join HPCL? HPCL आप ज्वाइन करना चाहते हैं, आपको क्या चीज़ मोटिवेट करती है, HPCL कैसे आपको अट्रैक्ट करता है कि आप HPCL join करना चाहते हैं। तो इसके लिए आप अपना आंसर सोच सकते हैं। It's all depends on your choice. Why are you leaving previous company या why you left the previous company. आप कंपनी क्यों छोड़ रहे हैं, या आपने अपनी पुरानी कंपनी में अगर जॉब करते थे आपने छोड़ दी है और आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आपने जो कंपनी है वो क्यों छोड़ी थी, तो इसका जो भी रीज़न दीजिएगा वो आप पॉजिटिव ही दीजिएगा, ठीक है। तो जितने भी आप आंसर करें वो सारे आपके आंसर पॉजिटिव होने चाहिए, जिससे आपको नई अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में बताना चाहिए कि आप नई अपॉर्चुनिटीज़ सर्च कर रहे हैं, you are very much talented in doing the responsibilities given by the companies. So इस तरीके के आंसर आप दे सकते हैं। What are some of your strength and weakness. तो चार आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेस आप एक पेपर पे ज़रूर लिख लें, जिससे आपको याद रहे कि आपकी वीकनेस क्या है और स्ट्रेंथ क्या है, और आप अपनी वीकनेस को स्ट्रेंथ में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, ये आपको आना चाहिए। तो इस तरीके के कुछ questions HPCL SKILL TEST में वाइवा या पर्सनल इंटरेक्शन से रिलेटेड पूछे जा सकते हैं। अगर आप स्टूडेंट हैं अभी तो आपसे केवल थ्योरेटिकल चीज़ें ही पूछी जा सकती हैं, आपकी क्वालिफिकेशन से रिलेटेड, या फिर आपका प्रोजेक्ट, अगर आपने कोई समर ट्रेनिंग की है तो उसको पढ़ के जाइए। और अगर आप वर्किंग हैं, कहीं पे आपने काम ऑलरेडी किया है और आप अभी तैयारी कर रहे थे, आपका हो गया है, स्किल टेस्ट में आपकी कॉल आई है, तो आप अपने जो भी आपने प्रीवियस वर्क किया है उससे रिलेटेड जो भी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ थी उसको ज़रूर अच्छे से ध्यान दे के बताइएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे कि यहाँ पर HPCL SKILL TEST में एक आपकी मे भी हो सकता है कि आपकी कोई प्लांट विजिट हो। अभी सुनने में आया है कि कुछ स्टूडेंट्स का वेन्यू जो है वो पॉलीटेक्निक कॉलेज बताया गया है। तो अगर पॉलीटेक्निक में हो रहा है इंटरव्यू तो क्वाइट ऑब्वियस है कि वहाँ पे लैब्स होंगी, MECHANICAL की लैब्स होंगी, CHEMICAL ENGINEERING की अगर उस कॉलेज में CHEMICAL ENGINEERING है तो CHEMICAL ENGINEERING की भी लैब्स होंगी। हो सकता है सिविल इंजीनियरिंग की लैब्स में आपको ले जा ले जाया जाए, अगर कोई CHEMICAL का है और सिविल वहाँ पर लैब्स प्रॉपरली नहीं होती तो हो सकता है कि आपको MECHANICAL में भी फ्लूइड मैकेनिक्स की लैब में ले जाया जा सकता है। ठीक है, फ्लूइड की लैब हो सकती है, हीट ट्रांसफ़र की लैब जो होती है वो कॉमन होती है, सारे कॉलेजेस में होती है। तो डिस्टिलेशन कॉलम्स वहाँ पे हो सकते हैं, तो उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं। तो यहाँ पर जो प्लांट विजिट से रिलेटेड क्वेश्चंस हो सकते हैं उनको मैंने कुछ बाइफर्केट किया है आप लोगों के लिए। तो यहाँ पर मैंने कुछ क्वेश्चंस सेफ्टी सिस्टम पे आपके लिए डिज़ाइन किए हैं। तो सेफ्टी सिस्टम से रिलेटेड जो क्वेश्चंस होते हैं वो सबसे ज़्यादा पुटअप किए जाते हैं, क्योंकि इंडस्ट्री में जो सेफ्टी होती है वो सबसे इम्पॉर्टेंट पैरामीटर होती है। तो सेफ्टी से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हो सकते हैं वो हो सकता है types of safety devices in the field. कौन कौन सी सेफ्टी डिवाइसेस आपने अभी तक देखी हैं, आपने पढ़ी हैं, उनको आपको देख दिखा के पूछ सकते हैं कि ये कौन सी सेफ्टी डिवाइस है। ठीक है, आपसे आइडेंटिफिकेशन करा सकते हैं, आपसे उसका टाइप पूछ सकते हैं, कहाँ पे यूज़ होती है ये, ये पूछ सकते हैं। Have you seen any safety system in your previous plant? आप अगर वर्किंग हैं या थे आप वर्किंग, तो जो आपका प्रीवियस प्लांट है जहाँ पे आप काम कर रहे हैं वहाँ पर आपने कोई सेफ्टी सिस्टम देखा है, और अगर देखा है तो उसके बारे में आप कुछ बता सकते हैं। कुछ इस तरीके का क्वेश्चन हो सकता है। High pressure safety systems urea plant में या अदर प्लांट्स में आपने कहीं देखे हैं या कैसा होता है हाई प्रेशर सेफ्टी सिस्टम, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं। फायर एक्सटिंग्विशर्स क्या होते हैं, उनके टाइप्स क्या होते हैं, इस तरीके का क्वेश्चन पुटअप कर सकते हैं। बॉयलर्स में सेफ्टी सिस्टम कैसे होते हैं, कैसे काम करते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं, ये क्वेश्चन आपसे हो सकता है। जो स्टूडेंट्स MECHANICAL के हैं वो बॉयलर्स, टरबाइंस और पंप्स, कंप्रेसर्स, ये सारी चीज़ें के बारे में पढ़ के आराम से जाएं। Various classes of fire extinguishers, fire extinguishers की वेरियस क्लासेस कौन-कौन सी होती हैं, ये जो क्वेश्चन है ये सभी ब्रांचेस के लिए कॉमन होता है, किसी भी स्टूडेंट से पूछा जा सकता है। What is your first action if fire take place in plant? अगर आपके प्लांट में कभी बाय चांस फायर लग, लग जाए तो आपका फर्स्ट एक्शन क्या होगा, आप क्या करेंगे, इस तरीके का क्वेश्चन हो सकता है। ठीक है, तो नेक्स्ट मैं आप सबको बताऊंगी और कौन-कौन से टाइप्स के क्वेश्चंस हो सकते हैं।
तो यहाँ पर जो हमारे डिप्लोमा केमिकल के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो हीट एक्सचेंजर है उसके पार्ट्स हैं, उसके इनलेट आउटलेट्स हैं, नंबर ऑफ पासेस हैं, वो पूछे जा सकते हैं। ठीक है, और क्योंकि हीट एक्सचेंजर्स MECHANICAL के स्टूडेंट्स भी पढ़ते हैं तो जो MECHANICAL के स्टूडेंट्स हैं वो भी ये सारे क्वेश्चंस को आंसर उनके देख के जाएं। जो आपके नोट्स हैं, आपकी जो पुरानी किताबें हैं, उनसे आप ज़रूर पढ़ के जाएं कि shell and tube heat exchanger में और आपके अदर जो है हीट एक्सचेंजर्स में क्या डिफरेंस होता है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल हीट एक्सचेंजर्स में क्या डिफरेंस होता है। आपसे क्वेश्चन पुटअप कर सकते हैं कि to identify different types of valves and their parts. आपको डिफरेंट टाइप्स की वॉल्स दे दी जाएंगी और आपसे पूछा जाएगा कि इनको आइडेंटिफाई करो, ये कौन से टाइप्स की वॉल्स हैं, इनके पार्ट्स को आप बताइए कौन कौन से इनके पार्ट्स हैं, पार्ट्स को इनके आइडेंटिफाई कीजिए। ठीक है, ऐसा हो सकता है। या फिर हीट एक्सचेंजर के टाइप्स आपसे पूछ लिए जाएंगे, आपसे बोलेंगे कि ये किस तरीके का हीट एक्सचेंजर है, इसको आइडेंटिफाई कीजिए, आप इसके पार्ट्स को बताइए, इसके कौन कौन से पार्ट्स हैं, या इनलेट्स आउटलेट्स कहाँ पर हैं इसमें, उसको बताइए, नंबर ऑफ पासेस कितनी है, बैफल्स का क्या रोल होता है, बैफल्स कहाँ पे लगी रहती हैं। इस तरीके के क्वेश्चंस हीट एक्सचेंजर से रिलेटेड हो सकते हैं। In which heat exchanger heat transfer coefficient, heat transfer coefficient जिसको हम एच से डिनोट करते हैं, उसके बारे में कुछ क्वेश्चन पूछ सकते हैं। पूछ सकते हैं कि in which heat exchanger heat transfer coefficient is higher, कौन से टाइप के हीट एक्सचेंजर में जो आपकी एच की वैल्यू होती है वो हायर होती है, हॉरिजॉन्टल में होती है या वर्टिकल हीट एक्सचेंजर में होती है। इसी तरह से आपके shell and tube heat exchanger पे क्वेश्चंस हो सकते हैं। ठीक है, डबल पाइप हीट एक्सचेंजर से रिलेटेड कुछ पूछ सकते हैं, इंडस्ट्री में कौन से टाइप का हीट एक्सचेंजर यूज़ होता है ये पूछ सकते हैं। ठीक है, फिर पूछ सकते हैं identify the parts of control valve and gate valve. तो आपको क्या करेंगे कि डिफरेंट टाइप्स की वॉल्स दे देंगे, कंट्रोल वॉल्व दे देंगे, गेट वॉल्व दे देंगे, ग्लोब वॉल्व दे देंगे और पूछेंगे कि इनके पार्ट्स को आप आइडेंटिफाई करके बताइए, या फिर इनकी वर्किंग कैसे होती है, ये कैसे वर्क करती है, कौन सी वॉल्व का कहाँ पर एप्लीकेशन होता है, ये आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, फिर और क्या हो सकता है, MECHANICAL के स्टूडेंट से कैसे क्वेश्चन पुटअप कर सकते हैं, identify the parts of turbine, turbine के पार्ट्स को आप आइडेंटिफाई करके बताइए। ठीक है, differentiate between the gate valve and the globe valve, आप गेट वॉल्व और ग्लोब वॉल्व को कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे, कैसे पहचानोगे और उनमें डिफरेंस क्या होता है, ये आपसे पूछा जा सकता है। What are the types of flow transmitters, transmitters क्या होते हैं, फ्लो ट्रांसमीटर्स क्या होते हैं, ये MECHANICAL ENGINEERING के स्टूडेंट से ज़रूर पूछा जा सकता है, केमिकल से भी पूछा जा सकता है, बट ये क्वेश्चन ट्रांसमीटर्स वाला जो है ये दोनों से ही पूछा जा सकता है, तो आप इनको ज़रूर से पढ़ के जाएं। तो स्टूडेंट यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ है HPCL के SKILL TEST के लिए, उन सभी स्टूडेंट्स को मैं कंग्रेचुलेट कहना चाहूँगी।
I congratulate all the students for selection in skill test of HPCL. अगर आप लोगों को मेरे वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली हो, जो मैंने आप लोगों के लिए HPCL की प्रीवियस ईयर सीरीज़ बनाई थी, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मैं आप लोगों के एग्ज़ाम तक, आप लोगों के SKILL TEST तक आप लोगों के साथ बनी रहूँगी। Thank you so much for attending my all the videos, for attending my all the classes. तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि जिन लोगों ने अभी तक GATE CHEMICAL PLANET को सब्सक्राइब नहीं किया है, GATE CHEMICAL PLANET को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे और आपका कोई भी लेक्चर या कोई भी वीडियो जो है वो मिस ना हो। तो यहाँ पर हम और भी क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, आप मेरे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आप लोगों का जो SKILL TEST है उस पर आप अपना मैक्सिमम पोटेंशियल यूज़ कर सकें और आप सेलेक्ट हो सके। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो कैसे हो सकता है, कैसे आपके प्लांट विजिट से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो आपसे पुटअप हो सकते हैं। ये पूछ सकते हैं कि pressure gauges in steam applications, ठीक है, प्रेशर गेजेस का क्या यूज़ है, कितने टाइप्स के होते हैं, आइडेंटिफिकेशन आपको करा सकते हैं, identification of various measuring instruments आपसे करवा सकते हैं। जितने भी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनको आपको दिखा देंगे और पूछेंगे ये कौन से टाइप का मेजरिंग इक्विपमेंट है, कहाँ पे यूज़ होता है, इस इंस्ट्रूमेंट का एप्लीकेशन क्या होता है। तो इस तरीके के आपने जितनी भी अपनी अभी तक लैब्स की होंगी अपने ग्रेज अपने डिप्लोमा में, तो वहाँ से आप लोगों को इसका एक आइडिया मिल गया होगा कि मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स कौन-कौन से होते हैं, उनको आप कहाँ-कहाँ किस एप्लीकेशन में यूज़ करते हैं। फिर आपसे पूछा जा सकता है different types of insulation and its uses. Insulations कितने टाइप्स की होती हैं, पहले तो इंसुलेशन क्या होती है, क्यों यूज़ करते हैं, कितने टाइप्स की होती है और उनके यूजेस क्या होते हैं। तो इस तरीके का क्वेश्चन हो सकता है। और कौन सा क्वेश्चन हो सकता है, नेक्स्ट क्वेश्चन हो सकते हैं what sequence steps, sequence of step you should follow when encounter a fire in the field. ये क्वेश्चन बहुत कॉमन है, बहुत सारे स्टूडेंट से पूछा गया है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कहा कि ये वाला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, कई बार हुआ है। जो लोग पहले गए हैं, जिनको मैंने पढ़ाया है, तो उन्होंने मुझे बताया है कि ये क्वेश्चन हो सकता है। तो यहाँ पे आपको इस क्वेश्चन को देखना पड़ेगा, what sequence steps you should follow when you encounter a fire in the field. ठीक है, तो आप क्या मेजर्स लेंगे, आपकी तरफ से क्या करना चाहिए कि जब आपको कहीं पे भी ऐसा लग रहा है कि फायर हो रही है। ठीक है, what are safety devices mounted on, safety devices किस पे माउंटेड होती है। MECHANICAL के स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन के लिए तैयार रहिए। ठीक है, ये क्वेश्चन जो है MECHANICAL ENGINEERING के स्टूडेंट से पूछा जा सकता है।
What is safety alarms and safety interlocks, ये क्वेश्चन कॉमन है सारी ब्रांचेस के लिए। सेफ्टी अलार्म्स क्या होते हैं और सेफ्टी इंटरलॉक्स क्या होते हैं, प्रेशर अलार्म्स क्या होते हैं, ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं। Name of high temperature measurement instruments, high temperature measurement instruments कौन-कौन से होते हैं। और एक क्वेश्चन हो सकता है how do you climb monkey ladder, okay, तो आप जो है वो लैडर पे कैसे चढ़ते हैं, इससे रिलेटेड क्वेश्चन हो सकता है। तो आप इन सारे क्वेश्चंस को जो मैंने आप लोगों को बताए हैं, अगर आपको इनके आंसर नहीं मिलते हैं तो आप इनके आंसर्स को मेरे से पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूँगी इन क्वेश्चंस के आंसर को लिखने की, अगर हो सकेगा तो पिक्चर्स आप लोगों के साथ शेयर करने की कोशिश करूँगी कि पार्ट्स कौन-कौन से होते हैं। तो जहाँ पर आप लोगों का टेस्ट अगर लेना चाहें कंपनी रिफाइनरी तो टेस्ट ले सकती है, उसमें आपको कुछ इमेजेस मैंने बताया था कि शो कर सकते हैं, तो टरबाइंस की इमेजेस आप और मोटर्स की इमेजेस, वॉल्व्स की images, heat exchangers, distillation columns की इमेजेस, टूल्स जो होते हैं आपके स्पैनर्स, उनकी कुछ इमेजेस आप देख के जा सकते हैं। अगर आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो आपके पास जो बीच में थोड़ा सा टाइम होता है ट्रैवलिंग में, उसमें आप देख सकते हैं, इंटरनेट पे आप चेक कर सकते हैं, और कुछ यूट्यूब्स पे जो मैंने वीडियोस बनाए हैं मास ट्रांसफ़र से रिलेटेड वो आप देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं इस वीडियो को वाइंड अप करना चाहूँगी and all the best for your skill test. I will try my best to give the answer of all the possible questions in a proper time. Okay, तो आप मेरे साथ बने रहिएगा जब तक आपका स्किल टेस्ट होगा, मैं आपके साथ रहूँगी, बनी रहूँगी। Thank you so much, have a nice day.